उस्तर प्रदेश के मुरादाबाद में अब बाड जैसे हालात हैं उफान पर राम गंगा और धेला नदियां हैं कई गाओं में नदियों का पानी घुस गया है कालागर्ध डैम से हर रोज 1000 क्यूसे गौर करियेगा कालागर्ध डैम से 1000 क्यूसे पानी छोड़ा जारा है जिससे नदियों का जलसतर लगातार बढ़ रहा है और ये जो बढ़ा हुआ जलसतर है इसकी वज़े से गाओं में पानी घुस रहा है गाउं में जो घर है अब उनमें पानी गुसने लगा है संकों पर पानी आने लगा है राम गंगा और धेला नदी उफान पर बह रही है उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद से हम आपको ये खबर बता रहे हैं उतरप्रदेश के मुरादाबाद में अब बार जैसे हालात है हालात क्यों है क्योंकि राम गंगा और धिला नदी में पानी आए पानी कहां से आया है काला गढ़ डैम से हर रोज एक हजार क्यूसक पानी चोड़ा जा रहा है पहालों पर हो रही लगातार बारिश से जो मैदानी अलाके हैं उसमें नदियां उपान पर हैं हम इस वक्त मुरदवाद में हैं और ये मुरदवाद की राम गंगा नदी है आप देख सकते हैं कि जो नदी का पानी है वो शहर की तरफ बढ़ चुका है और जो लोगों की आब सकते हैं कि जो महिलाएं हैं पुरुश हैं वो अपने घरों को जाने के लिए अपने गाउं जाने के लिए नाओं का इस्तमाल कर रहे हैं क्योंके राम गंगा नदी में बाढ़ आ गई है और जो सरकार है उसने औरेंज अलर्ड जो है वो जारी किया है लगबग एक सो चालि इलाके हैं वहाँ पर तमाम गाउं में बाढ़ का पानी घुस चुका है और जो शहर है मुरदवाद उसकी यह तस्वीरे हैं कि जिए लाइन इलाके से पॉश कलॉनी है वहाँ तक जो है पानी पहुंच चुका है और जो यह निचले इलाके है तो मुरदवाद से हम अपने स का मतलब है सही जानकारी कठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात 9 बजे प्राइम टाइम न एबीपी न्यूज आपको रखे आगे आपको रखे आगे